Hello friends, this is Deepak Singh और आज हम टॉपिक डिस्कस करेंगे nutrient based subsidy for P and K fertilizers का। ये टॉपिक हम क्यों डिस्कस कर रहे हैं? क्योंकि अप्रैल 27 को ये डिसीजन लिया गया था, अप्रैल 28 के न्यूज़पेपर में आया था, 27 के आपके प्रेस इंफॉर्मेशन ब्यूरो पे ये आर्टिकल आपका पब्लिश हुआ था कि nutrient based subsidy for P and K fertilizers के लिए आपका कैबिनेट ने कुछ अप्रूवल दिए हैं, तो उसके बारे में हम डिस्कस करेंगे in a three C approach, that is comprehensive, concise and contemporary. ये टॉपिक हम डिस्कस करेंगे। तो फर्टिलाइजर्स के ऊपर है। तो जैसे मैंने बताया था कि union cabinet has approved the proposal of the department of fertilizers for nutrient based subsidy rates for phosphatic and potassic. आपका पोटैश का आपका के आपका सिंबल होता है, आपका पोटैश आपका के होता है एंड फास्फोरस आपका पी होता है। तो यूनियन कैबिनेट ने अप्रूव करा है कि डिपार्टमेंट ऑफ फर्टिलाइजर्स है। एक ये बात ध्यान रखना कि डिपार्टमेंट ऑफ फर्टिलाइजर्स आपका ministry of chemical and fertilizers के अंदर आता है, डिपार्टमेंट ऑफ फर्टिलाइजर्स आपका एग्रीकल्चर के अंदर नहीं आता ये डिपार्टमेंट, ये ध्यान रखना। तो ये अप्रूव करा कि nutrient based subsidy rates for phosphatic and potassic fertilizers for kharif season, that is from आपका फर्स्ट अप्रैल 2022 रेट्रोस्पेक्टिव आपका ये अप्रूव करा गया है टू थर्टीएथ आपका अक्टूबर आपका सितंबर, थर्टीएथ सितंबर 2022। तो यहां तक का आपका जो खारिफ सीजन है, खारिफ आपका ये वाला सीजन होता है, फिर उसका रबी सीजन आता है आपका, तो उस सीजन के लिए इसके रेट्स इंक्रीज करे गए हैं। तो इसके बारे में हम ये टॉपिक डिस्कस करेंगे। तो आपका Nutrient-Based Subsidy क्या होती है, फिर यूरिया के बारे में भी क्या सब्सिडी होती है, फर्टिलाइजर्स की सब्सिडी क्या होती है, और कुछ अगर इनिशिएटिव लिए गए हैं फर्टिलाइजर सेक्टर में रिसेंटली आपके पिछले कुछ महीनों में, साल में, तो मैं आपको शेयर कर दूंगा। तो रिसेंट रिवीजन ऑफ रेट्स क्या हुआ है वो बता देता हूं कि अभी इस टाइम पे इंटरनेशनल प्राइसेस ऑफ फर्टिलाइजर्स आपके काफी ज्यादा आपके इंक्रीज हो रहे हैं, क्योंकि जो उनका इनपुट्स होते हैं उनके प्राइसेस काफी ज्यादा इंक्रीज हुए हैं। ग्लोबल इन्फ्लेशन मैंने आपको पहले भी बताया था कि काफी ज्यादा इंक्रीज हो रही है। So in view of steep increase in the international prices of fertilizers of inputs, that is urea, DAP, MOP, आपका मोलासिस बेस्ड आपका जो आपका है sulphur. So government has decided to absorb the increased prices by increasing subsidy on P and K fertilizers including DAP आपका। तो ये जो सारे फर्टिलाइजर्स है, अगेन क्योंकि इंटरनेशनल मार्केट में जो फर्टिलाइजर्स के इनपुट होते हैं तो उसका प्राइस बढ़ गया है, उसका प्राइस बढ़ गया तो फर्टिलाइजर के प्राइस भी काफी बढ़ गए हैं, तो जो फार्मर्स है उनके ऊपर काफी आपके प्रॉब्लम आ रही है। तो गवर्नमेंट ने कहा कि चलो हम ये एब्जॉर्ब कर लेंगे, जो भी इंटरनेशनल प्राइसेस आपके आपके बढ़े हैं तो वो फार्मर्स पे नहीं जाएंगे, हम सब्सिडी और इंक्रीज कर देते हैं आपका इस कंटेक्स्ट में, क्योंकि फार्मर के कंटेक्स्ट में वैसे भी काफी थोड़ी रिजेंटमेंट है, क्योंकि फार्म लॉज रिपील तो कर दिए गए थे पर वो एक साल में थोड़ी रिजेंटमेंट रही थी। और अगर आप इस साल का बजट भी देखेंगे, यूनियन बजट आपका 2022-23, तो उसमें भी फार्म सेक्टर को, पीएम किसान मिशन को सबसे ज्यादा आपका एलोकेशन दी गई थी आपकी।
एंड उसके बाद जल जीवन मिशन का पीएम किसान पे आपका 69,000 करोड़ आपकी एलोकेशन दी गई थी आपका। जल जीवन मिशन की आपकी दी गई थी 45,000 करोड़ आपका, नहीं उसकी 60,000 करोड़ थी इस, इस साल, पिछले साल 45,000 करोड़ थी। तो फार्म सेक्टर को आपको बहुत ज्यादा आपका फोकस करा जा रहा है। The subsidy would be released, तो ये गवर्नमेंट ने इस बैकग्राउंड में आपका इंक्रीज करने की बात करी revision of rates. The subsidy would be release to fertiliser companies as per approved rate so that they can make available for fertilizers to farmer at an affordable price than it would have been otherwise आपका। तो ये आपके बैकग्राउंड में है। The union government has decided to provide subsidy of rupees 2500 आपका, या फिर 2501, एक रुपया आपका शगुन के चक्कर में भी हो सकता है, क्या सिंबल है वो तो पता नहीं, लेकिन 2501 पर बैग की सब्सिडी देंगे on DAP instead of existing subsidy of rupees 1650 per bag, which is a 50% increase over the last year subsidy rate. तो आप देख सकते हैं कि डीएपी आपका जो आपका फर्टिलाइजर है उसका, तो उस पे जो पहले सब्सिडी मिलती थी वो थी आपकी 1650, अब उसको इंक्रीज कर दिया गया है 2501 आपका। The increase in the prices of DAP and its raw material is in the range of approximately 80% आपका। तो आपका फर्टिलाइजर प्राइसेस आपके बहुत ज्यादा इंक्रीज करे हैं, सब्सिडी भी इसलिए गवर्नमेंट ने काफी ज्यादा इंक्रीज कर दिया है। जैसे मैंने आपको बताया था कि डीएपी और उसके रॉ मटेरियल्स के लिए आपकी, तो उसके लिए आपकी बहुत ज्यादा आपके प्राइसेस बढ़े, तो सब्सिडी रेट भी उन्होंने ज्यादा बढ़ा दिया आपका। अब हम एक बात करते हैं ओवरऑल सब्सिडी के बारे में कि ये तो हमने बता दिया कि आपका Nutrient-Based Subsidy में गवर्नमेंट ने क्या डिसीजन दिया है, कितने परसेंट से हाइक करा है, डीएपी फर्टिलाइजर्स के लिए है, कितना हाइक हुआ है, किस बैकग्राउंड में, वो बता दिया। अब एक बार fertilizer subsidy के बारे में देखते हैं कि क्या कहानी है, कैसे फिक्स होती है। पहले तो हम ओवरऑल सब्सिडी के बारे में देख लेते हैं कि डिफरेंट फर्टिलाइजर्स के लिए क्या क्या रिजीम है, फिर मैं एनबीएस आपको बता देता हूं। So government is making fertilizers namely urea and 25 grades of P and K fertilizers, आपका फॉस्फोरस एंड पोटाश आपके फर्टिलाइजर्स है। तो फॉस्फोरस एंड पोटाश के डिफरेंट कॉम्बिनेशन से आपके डिफरेंट फर्टिलाइजर्स 25 ग्रेड्स ऑफ फर्टिलाइजर्स बनते हैं। और उसके अलावा यूरिया है, यूरिया आपका मेनली आपका जो सबसे हाईली कंज्यूम का फर्टिलाइजर्स है। तो government is making available fertilizers namely urea and 25 grades of P and K fertilizers to farmers at subsidized prices through fertilizer manufacturer and importers आपका। And urea is being provided to the farmers at a statutory notified maximum retail price. तो यूरिया जो आपको प्रोवाइड करा जाता है उसके लिए अलग से सब्सिडी प्रोवाइड करी जाती है एट अ स्टैट्यूटरी आपका, यानी कि आपका लॉ बेस्ड आपका लीगल बैकिंग है आपका, नोटिफाइड आपका एमआरपी मैक्सिमम रिटेल प्राइस। तो इसके लिए अलग से आपका लॉ है जिसके अंदर एमआरपी फिक्स करा जाता है यूरिया का और उसके अंदर सब्सिडी दी जाती है आपका। तो यूरिया के लिए अलग है एंड आपका 25 ग्रेड्स ऑफ पीएनके फर्टिलाइजर्स फॉस्फोरस एंड पोटाश उसका अलग है। तो उसके लिए आपका Nutrient-Based Subsidy है जो हमारा आज का टॉपिक है। So again department of fertiliser is implementing NBS policy for PNK. ये ध्यान रखना कि Nutrient-Based Subsidy आपका जो है वो आपका पीएनके फर्टिलाइजर्स का है, यूरिया के लिए नहीं है। यूरिया में भी थोड़ा बहुत पीएनके होता है, बट बाकी सारे जो 25 ग्रेड्स ऑफ फर्टिलाइजर्स हैं उसके लिए आपका यूज होता है, यूरिया का अलग से है। सो ये जो आपकी Nutrient-Based Subsidy है ये आपकी 2010 से चल रहा है, तो ये रिसेंट इनिशिएटिव नहीं है, 2010 से चल रहा है। Under this policy a fix rate of subsidy in rupees per KG आपका बेसिस। तो मैंने आपको बताया था कि डीएपी का आपका जो पर केजी पे आपको 2500 रुपी या फिर 2501 की आपकी सब्सिडी दी गई है, पिछले साल आपकी थी 1650, तो आपका 50% आपका इंक्रीज हुआ था। तो आपका एक फिक्स रेट ऑफ सब्सिडी दी जाती है in rupees per KG basis and it is announced on nutrients namely nitrogen, phosphate, potash and sulphur by the government on annual basis. तो एनुअली आपका सब्सिडी अनाउंस करा जाता है और इसमें जो आपका सब्सिडी दी जाती है वो आपका कौन से न्यूट्रिएंट्स के लिए दिया जाता है, nitrogen, phosphate, potash and sulphur. अब आप कहेंगे कि सर आप तो पीएनके बोल रहे थे, आपका फॉस्फोरस एंड पोटाश के बारे में ही बोल रहे थे, आपने नाइट्रोजन एंड सल्फर के बारे में क्यों नहीं बोला? तो इसमें मैं यही कहना चाहूंगा आपका कि नाइट्रोजन एंड सल्फर की जो कंपोजिशन होती है आपकी फर्टिलाइजर्स में वो थोड़ी कम होती है। मेनली जो आपके डोमिनेंट आपके जो केमिकल कंपाउंड्स होते हैं आपके वो फॉस्फोरस एंड पोटाश होता है आपका, फॉस्फेट एंड पोटाश ये आपके मेन आपका डोमिनेंट केमिकल कंपाउंड है। तो इसी बैकग्राउंड में हम पीएनके के बारे में बात करते हैं, पर नाइट्रोजन एंड सल्फर के लिए भी आपका अनाउंस करा जाता है गवर्नमेंट आपका। The per KG subsidy rates on the nutrients NPKS आपका is converted into per ton subsidy on the various PNK fertilizers covered under this policy. तो जैसे मैंने आपको बताया था 25 ग्रेड्स हैं आपके, इसके परम्यूटेशन एंड कॉम्बिनेशन से बहुत सारे फर्टिलाइजर बनाए जाते हैं आपके, डिपेंडिंग ऑन सी कौन सी क्रॉप है आपकी। Any variant of the fertilizers covered under the subsidy scheme with micronutrients namely boron and zinc is eligible for a separate per ton subsidy. तो इसके लिए कुछ अलग आपकी पर टन सब्सिडी आपकी कन्वर्ट करी जाती है। साथ में कोई भी ऐसे fertilizer under the subsidy scheme जिसमें के लिए माइक्रो जिसमें आपके माइक्रो न्यूट्रिएंट्स हैं आपके बोरॉन एंड जिंक, तो बोरॉन एंड जिंक के जो माइक्रो न्यूट्रिएंट्स हैं उस पे आपको <coughs> तो उसके लिए आपको मतलब ऐसे जो फर्टिलाइजर्स हैं जिसमें ये सारे फर्टिलाइजर न्यूट्रिएंट्स तो हैं ही आपके एनपीकेएस, साथ में जिन फर्टिलाइजर्स में आपका बोरॉन एंड जिंक ये माइक्रो न्यूट्रिएंट्स हैं, ये न्यूट्रिएंट्स हैं, ये माइक्रो न्यूट्रिएंट्स हैं। सो ये फर्टिलाइजर्स जिसमें boron and zinc micro nutrients हैं, ये आपका सेपरेट सब्सिडी के लिए आपका एलिजिबल है to encourage their application along with primary nutrients. तो इंकरेज करने के लिए ये माइक्रो न्यूट्रिएंट्स आपका बोरॉन एंड जिंक, इन माइक्रो न्यूट्रिएंट्स को इंकरेज करने के लिए सेपरेट सब्सिडी दी जाती है आपका।
MRP of PNK fertilizer has been left open आपका, and fertilizer manufacturers and marketers आपका जो भी है, तो अगेन इसका जो एमआरपी इसका फिक्स करा, ओपन करा हुआ है कि हम सब्सिडी तो फिक्स कर देते हैं पर एमआरपी आपका मार्केट डिटरमाइन करेगी। सब्सिडी हम 2501 पे अभी फिक्स कर दिया अपने डीएपी वाले फर्टिलाइजर्स के लिए। So the MRP has been left open and fertilizer manufacturers and marketers are allowed to fix the MRP at reasonable rates. In effect, the domestic prices are determined by demand supply mechanism. तो यूरिया का आपका एमआरपी फिक्स करा हुआ है, ये ध्यान रखना कि यूरिया का अगर हम बात करें एमआरपी फिक्स है अंडर लॉ, पर आपका पीएनके फर्टिलाइजर्स है उसके लिए आपका सब्सिडी फिक्स है, नॉट एमआरपी। एंड आपका जो बोरॉन एंड जिंक बेस्ड है आपका, उनके लिए अलग से सब्सिडी है, सेपरेट सब्सिडी है उनके लिए। तो ये आपका है, इसको ये माइक्रो न्यूट्रिएंट्स हैं आपके, एंड पीएनके के साथ आपका एन एंड एस भी आता है आपका। सो डोमेस्टिक प्राइसेस अगेन आपका डिमांड सप्लाई मैकेनिज्म आपका डिटरमाइन करता है। साथ में मैंने आपको, अ, यूरिया के लिए बता दिया कि आपकी अलग से सब्सिडी होती है, आपकी सब्सिडी नहीं होती उसके लिए अलग से प्राइस फिक्स करा जाता है। एनबीएस, अ, आपका न्यूट्रिएंट बेस्ड आपका सब्सिडी मैंने आपको बता दिया है, न्यूट्रिएंट बेस्ड अगेन सब्सिडी वहां पे है। अब हम बात करते हैं इसी Nutrient-Based Subsidy के अंदर आपका अक्टूबर 2021 में आपका पोटैश डिराइव्ड फ्रॉम मोलासेस, तो मैंने आपको बता दिया था कि फॉस्फोरस एंड पोटैश होता है, पोटैश का सिंबल आपका के होता है, तो ये जो आपका पोटैश है that is also derived from molasses आपका। तो अक्टूबर 2021 में क्या करा, union government brought potash derived from molasses under nutrient based subsidy. तो इस पे क्वेश्चन बन सकता है कि Nutrient-Based Subsidy के अंदर whether potash based molasses are included और नॉट, तो करेक्ट आंसर है यस। सो ये आपका पहली बार आपका इंक्लूड करा गया था potash based, potash derived from molasses to give a push to its manufacturing by sugar mills. तो आपका जो मोलासेस होता है, आपका जो गन्ना होता है, शुगर केन होता है, तो उस टाइम पे आपका जो शुगर प्रोसेस हो रहा होता है तो उसमें से मोलासेस आपके होते हैं, बाय प्रोडक्ट निकलता है, और उसी मोलासेस से आपका यहाँ पे आपके फर्टिलाइजर भी मैन्युफैक्चर आपके करे जाते हैं आपके। तो यूजिंग द पोटैश, उस मोलासेस से आपका पोटैश मिलता है which can be used as a fertilizer. So again ये पहली बार ऐसा हुआ था अक्टूबर 2021 में कि पोटैश डिराइव फ्रॉम मोलासेस को आपका Nutrient-Based Subsidy के अंदर इंक्लूड कर दिया गया था। This fertilizer is known as PDM 001450, ये आपका है फर्टिलाइजर आपका।
जो पोटैश डिराइव फ्रॉम आपका मोलासेस है, उसका, उससे जो फर्टिलाइजर मैन्युफैक्चर करता है उसका नाम है आपका पीडीएम 001450, ये आपका फर्टिलाइजर है। तो अगेन इस पे क्वेश्चन है कि ये पीडीएम आपका क्या है, आपका 001450, तो ऐसा लगेगा कि इसकी बर्थडे डेट है या फिर कोई आपका पैन नंबर तो नहीं है आपका सीकेएलपी के नाम से आपका ऐसे है, तो ऐसा नहीं है। तो ये आपका पोटैश डिराइव फ्रॉम मोलासेस है, पीडीएम से आप ध्यान रख लेना, बाकी आपका नंबर ध्यान रखेना आगे। The move is expected to reduce India's import dependence, dependence on 100% import of more than 42 lakh million tons of आपका, uh, lakh आपका M T, LMT of mineral based potash, that is MOP, which cost around 7160 crore annually. तो मिनरल बेस्ड जो पोटैश है आपका एमओपी, उसको इंडिया इंपोर्ट करती है। और आपको मैंने बताया था कि इंटरनेशनल मार्केट में आपके जो प्राइसेस इंक्रीज हो रहे हैं उसी के चक्कर में फर्टिलाइजर के प्राइसेस इंक्रीज हो रहे हैं। तो इंडिया को लगा, इंडिया ने जुगाड़ू तो कंट्री है हमारी, तो उनको लगा कि किसी तरीके से आपका पोटैश तो हम आपका बाय प्रोडक्ट मोलासेस से भी निकल सकते हैं, तो एमओपी की जगह आपका पीडीएम की तरफ जाते हैं आपका, ओके, मिनरल बेस्ड पोटैश की जगह हम पीडीएम को इंकरेज कर रहे हैं। तो जो आपका एमओपी है वो मेनली आपका 100% इंपोर्ट होता है उसका मिनरल बेस्ड पोटैश आपका, तो उसकी जो आपका सब्सिडी, आपका जो इंपोर्ट बिल है वो भी रिड्यूस हो जाएगा। तो ये भी आत्मनिर्भर अभियान के अंदर पोटैश डिराइव्ड फ्रॉम मोलासेस है। एंड अगेन ऑब्जेक्टिव यही, इसका कोड नेम ये है, Nutrient-Based Subsidy को इसके अंदर इंक्लूड कर दिया गया है अक्टूबर 2021 में। और ऑब्जेक्टिव ये है कि आपका मिनरल बेस्ड पोटैश है जो आपका 100% इंपोर्ट करे जाते हैं उसको रिड्यूस कर देंगे आपका। अब हम ये हमारा आपका fertilizer subsidy के बारे में क्या वेरियस स्कीम्स है उसके बारे में देख लिए। एक बार सब, fertilizer subsidy का जो बिल है वो भी देख लेते हैं। तो अगर हम देखें, अगर एक बार का इकोनॉमिक सर्वे हम देखें आपका 2022 का, तो टोटल हमारा जो आपका सब्सिडी बिल था वो आपका 2.3 लाख करोड़ था आपका इकोनॉमिक सर्वे के अकॉर्डिंग। टोटल मेजर सब्सिडीज अगर हम बात करें उसकी, तो टोटल मेजर सब्सिडीज आपकी 2.3 लाख करोड़ थी, जिसमें से 66% तो फूड सब्सिडी आपका 1.64 लाख करोड़ आपका आप देख सकते हैं। तो और इसमें जो आपका है प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्न योजना, प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्न योजना, so that provides free food grains to beneficiary over and above the regular monthly NFSA, National Food Security Act आपका फूड ग्रेन्स। तो एनएफएसए के अंदर जो फूड ग्रेन्स आपका जो एनएफएसए आपका नेशनल फूड सिक्योरिटी एक्ट है, तो उसके अंदर भी कुछ फूड ग्रेन्स प्रोवाइड करी जाती है। उसके अलावा आत्मनिर्भर अभियान के अंदर जो कोरोना वायरस के पैंडेमिक के बाद आपका लॉन्च करा गया था मोदी जी ने, तो ये आपका प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्न योजना आपका लॉन्च करा गया था। So that provides free food grains to beneficiaries over and above the regular monthly NFSA food grains आपका।
तो ये आपका प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्न योजना है, तो ये भी आए। तो इसके चक्कर में फूड सब्सिडी बिल और बढ़ गया था ताकि यहाँ पे लोग पावर्टी में ना चले जाए। तो फूड सब्सिडी बिल आपका हो गया 1.64 लाख करोड़ आपका, 1.6 लाख करोड़ ही आप मान लीजिए, तो ये 66% है। उसके बाद आपका 66,000 करोड़ आपका fertilizer subsidy है, मेजर सब्सिडी की बात कर रहा हूं मैं आपका, एंड पेट्रोलियम सब्सिडी आपका 1300 आपका करोड़ है। तो आप देख सकते हैं कि ये हमारा टोटल आपका जो है 2.3 लाख करोड़ है आपका, आपका सब्सिडी बिल है आपका, जिसमें से 1.64 लाख करोड़ आपका food subsidy, fertiliser subsidy second number पे and petroleum subsidy third number पे आपका। तो ये आपका सीक्वेंस ध्यान रख लेना, इसमें से fertilizer subsidy है आप देख सकते हैं कितना ज्यादा हम देते हैं, तो इसी वजह से आपका और अभी सब्सिडी और इंक्रीज होगी। साथ में न्यू, new urea policy आपकी 2015 की लॉन्च करी गई थी। फर्टिलाइजर सेक्टर में देखें तो क्या-क्या और इनिशिएटिव लिए गए हैं। So new urea policy has been notified with the objectives of maximising indigenous production, promoting energy efficiency in production and rationalising subsidy burden on the government. तो new urea policy बस ये ध्यान रखना कि 2015 में नोटिफाई करी गई थी, बाकी जनरल ऑब्जेक्टिव है। साथ में नीम कोटेड यूरिया को प्रमोट करने के लिए Government of India has made it mandatory for all the domestic producers of urea to produce only neem coated urea. तो जो भी डोमेस्टिक प्रोड्यूसर्स ऑफ यूरिया है वो सिर्फ आपका नीम कोटेड यूरिया ही प्रोड्यूस करेंगे, बाकी कोई और आपका यूरिया प्रोड्यूस नहीं करेंगे। अगर इंपोर्ट कर रहे हैं तो बात अलग है, बाकी वरना नीम कोटेड यूरिया ही प्रोड्यूस करेंगे। तो ये डोमेस्टिक प्रोड्यूसर्स के लिए मैंडेटरी है आपका, तो अगेन ऑब्लिगेटरी नहीं है, ये मैंडेटरी है आपका। साथ में आपका जो DBT direct benefit transfer for fertiliser subsidy है वो आपका इंट्रोड्यूस करा था 2018 में। इसका जो थर्ड वर्जन, सेकंड वर्जन है 2019 में इंट्रोड्यूस करा था, एंड थर्ड वर्जन आपका ये भी आपका इंट्रोड्यूस कर दिया गया था। और जो थर्ड वर्जन है आपका डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफर ऑफ आपका fertilizer subsidy के लिए, उसके अंदर एक ई पोर्टल बनाया गया है by the name of e Urvarak आपका। ई उर्वरक ये आपका पोर्टल इंट्रोड्यूस करा गया था आपका W W W dot U R V A R A K dot N I C dot in, which gives real-time data and quantities of fertilizer produced, imported, stock position at national, state, district and retailer level and supply and availability at all level. तो ई उर्वरक पोर्टल है आपका, तो जो आपका डिमांड एंड सप्लाई आपका फर्टिलाइजर्स का बताता है वो आपका बताता है ये ई उर्वरक पोर्टल आपका। तो ये फर्टिलाइजर्स के लिए ये ध्यान रखना बस कि इसमें ई उर्वरक पोर्टल जो है आपका, ये आपका फर्टिलाइजर की आपका डिमांड सप्लाई बताने के लिए है। तो ये मेजर इनिशिएटिव है फर्टिलाइजर में। तो फ्रेंड्स ये था मेरा लेक्चर आपका। I hope आपको ये लेक्चर अच्छा लगा हो। जो Nutrient-Based Subsidy है, Current Affairs को ये टॉपिक टारगेट करता है, साथ में जो भी फर्टिलाइजर की सब्सिडी है, इनिशिएटिव्स है, वो मैंने आपको बता दिया है। I hope आपको ये लेक्चर अच्छा लगा हो। If you like this lecture then do press the like button, share it with your friends at various social media platforms like Facebook, Instagram, Telegram and YouTube. And this is our mail ID info at the rate A Q bias dot com, and this is our contact number nine three one nine zero five eight double zero. So friends, if you have any query, then please feel free to contact me. I am Deepak Singh or my other team members at A-Cube IAS. So friends, this is Deepak Singh on behalf of A-Cube IAS. Bye. Thank you.